हमारे द्वारा चार डिफरेंट तरह के इंजिन बनाने के बाद भी इंजिन की एफिशन्सी और पावर आउटपुट में कोई जादा फर्क नहीं पड़ा स्टीम इंजिन टोटल हीट एनरजी सप्लाई का सिर्फ 6% हैवी ओयल इंजिन 10% गैस इंजिन 17% और पेट्रोल इंजिन सिर्फ 12% ही वर्क में बदल पाते थे आने के लिए सबसे पहले पत्थरों को आपस में रगडा जाता था उसके बाद लकड़ी को घिसान जाने लगा उसके बाद आए फायर पिस्टन अगर एक फायर पिस्टन पर घास के टुकड़े को रखके जोर से मारा जाए तो वो तुरंत आग पकड़ लेता है एक फायर पिस्टन से आइडिया लेकर डीजल इंजिन बनाना वाओ इसकी कहानी आगे भी जाने रहेगी अब आपके लिए एक सवाल फायर पिस्टन को जोर से मारने पर घास ने आग क्यों पकड़ी